आपके साथ हर्ष भारद्वार्वाद्वाद्वाद्वाद्व दिली की सब्सक्राइब से बड़ी रामलीला लफकुष रामलीला कि हर किरदार से हम आपको मिलवा रहे हैं और अब एक बार फिर से गरवन मलिक जी मेरे साथ मौझूद है उनसे हम बातचीत करेंगे प्रभू श्री राम जिनका आप नाम लेते हैं तो सारे काम बन जाते हैं श्रीज भारत पर आपका किरदार आपका कैसे और रहने वाला है देखिए कि ये जो पूरी रामलीला होती है अंत यही है कि धर्म की विजए हुई और अधर्म की हार और उसके लिए देरे देरे हम अग्रेसर होते हैं उसी बीच बहुत सारी चीज़ें दिखाई जाती हैं हमें ये समझना होगा कि अ अंधेरा और उजाला एक दूसरे के साथ जुड़े हैं जब तक आप अंधेरा नहीं देखेंगे तब तक उजाला नहीं होगा तो सी की ये बात की है कई बार मैंने देखे है मनुश्य हताश हो जाता है काफी जीवन में वो श्रगल करता है मेनत करता है उसको उस हिसाब से तो समझता है फल नहीं मिला तो हताश हो जाना या कई बार मनुश्य गलत काम कर देता है तो सोचता है कि इसके बाद आगे कैसे जीएंगे या क्या करेंगे तो लेकिन हमें समझना होगा जब तक आप अंधेरा नहीं देखेंगे तब तक उजाला नहीं होगा और हर इंसान ह हर मनुष्य अंधेरा जरूर देखता है रामन दिखेगा नहीं तो राम की वेल्यू नहीं पैचान पाएंगे तो यह आपको कभी भी जीवन में हतास नहीं होना है अगर आपने अंधेरा देखा है तो आप उजाले की और अग्रसर होईए और अपने जीवन में बदलाव लान मेक अप है सब कुछ है उसके बारे में आप कहेंगे क्योंकि यह भी बहुत बड़ी चुनौती है देखिए कि इसे कहते हैं नहीं तो एक किरदार का पार्ट है तो उसको किरदार लगने के लिए विग लगती है कपड़े पैने जाते हैं हमें साड़े छे बजे तक तयार हो मूरत को देखने आए तो वो किरदार में जब हम होते हैं तो लोग गगन ना देखकर प्रभु राम को देखते हैं तो उस किरदार में आना जरूरी है थोड़ा कठिन है लेकिन हम तयार है और मेनत करने के लिए तो कुछ भी नहीं है अब आपके बारे में भी ऐसा होने देखता है लेकिन अच्छे के साथ साथ एक responsibility भी आती है कंदों पर कि आपको हमेशा जागरित रहना आवेर रहना है कि अगर आप लोगों के लिए एक role model है आपको उसी चवी में वो देखते हैं तो आपको हमेशा अपना जीवन ध्यान से वितीत करना होगा ताकि कुछ ऐस इसे काम अपना करें ताकि लोगों के मन में आपकी इसद खत्म हो जाए तो थोड़ी सी जिम्मेदारियों का एसास भी है लेकिन मैं इतना सम्मान मिलने के लिए अगर ये कुर्बानियां देनी पड़े तो वो जाइस है बहुत हो शुक्रिया आपका तो हमारे साथ गगन मल जी की पहचान अब जिस तरीके से श्रीराम के तौर पर हो रही है वो तो आप देखी रहे हैं और उनसे हम खास बातशीत कर रहे थे कामरापरसन अजीत के साथ मैं हरुष भार्द वाज श्रिष भारत के लिए श्रिष भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं और देखती रहें श्रिष भारत